Hey guys, Anup Kumar welcome to my channel. तो चलिए दोस्तों कल के मार्केट के एनालिसिस कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम F I S and D I S का डेटा देखेंगे तो आप अगर यहाँ देखेंगे एफ I S ने 4424 करोड़ की सेलिंग की है एंड अगर हम देखें डी I S तो डी I S दोस्तों अपने मार्केट को कॉन्टीन्यूसली सपोर्ट दे रहे हैं। अगर इसका सपोर्ट नहीं मिला होता आज डी I S का, ओके, तो मार्केट काफ़ी अच्छा डाउन साइड जा सकता था, लेकिन आपने देखा मार्केट बहुत ज़्यादा डाउन नहीं गया, ओके, मार्केट रिकवर हो गया वापस। क्यों? क्योंकि हमारा डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन है दोस्तों वो यहाँ पर बाइंग कर रहे हैं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो अपने इंडियन मार्केट में बाइंग, इंडियन मार्केट ही ज़्यादा बाइंग कर रहा है दोस्तों जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन है। अदरवाइज एफ I S continuously पैसा निकाल रहे हैं दोस्तों। आज अगर हम देखें तो एक महीना हो गया है, एक महीने में अगर आप देखेंगे तो आपको सब रेड रेड ही दिखेगा। इसका मतलब एफ I S ने अच्छा खासा पैसा निकाला है इस पूरे एक महीने में, ओके। तो चलिए निफ्टी में चलते हैं एंड डेली टाइम फ्रेम पे अगर हम आज की कैंडल देखिए, देखिए मार्केट में ये एफ I S का सिग्नल था गाइस, यहाँ पे मार्केट जो नीचे लेके गए थे, उसके बाद डी I S की सपोर्ट की वजह से मार्केट ऊपर की तरफ उठकर आया है, ओके। तो ओवरऑल गाइस मार्केट में सपोर्ट तो आया है, लेट्स सी कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में आ जाएंगे। यस एवरीवन, तो निफ्टी का फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में ये चार्ट पैटर्न है और यहाँ पे हम कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले तो हमें ये मार्क करना है जोन विच इज़ 19,486 से लेके 19,497 के अराउंड ये टोटल जोन है दोस्तों। अगर आप इस एरिया में देखेंगे तो आपको दिखेगा एक गैप। तो दोस्तों कल ये हो सकता है मार्केट गैप अप ओपन हो जाए, तो आपको बेसिकली क्या करना है, देखिए अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है तो कॉल साइड नहीं जाएंगे क्योंकि यहाँ से मार्केट दोस्तों नीचे आ सकता है एंड कितना नीचे आ सकता है। देखिए अगर गैप अप ओपन हुआ तो ऑलमोस्ट अगर आप देखें तो यहाँ से आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट मार्क कर लीजिए, ठीक है, इस लेवल से अगर हम देखें इसके अकॉर्डिंग तो लगभग गाइस अगर मार्केट यहाँ से नीचे आया तो ऑलमोस्ट आप मान सकते हैं फिफ्टी परसेंट तक नीचे आ सकता है, विच इज़ 19,415 का लेवल, ओके। तो मार्केट यहाँ तक नीचे आके एंड फिर उसके बाद अच्छा खासा ऊपर की तरफ बुलिश हो सकता है। तो गैप अप की कंडीशन में आपको एकदम से कॉल साइड नहीं जाना है। अगर मार्केट नीचे चलता है तो यहाँ से हमें पुट साइड का ट्रेड मिल सकता है, एक छोटा ट्रेड पुट साइड का आप ले सकते हैं यहाँ से, ओके। एंड उसके बाद अगर मार्केट रिवर्स होता है दोस्तों तो मार्केट बुलिश होगा या फिर बेयरिश होगा, इसका कंफर्मेशन आपको मिलेगा। अगर मार्केट इस जोन के ऊपर सस्टेन हो जाता है, ओके, तो आपको कंफर्मेशन हो जाएगा कि मार्केट ये ऊपर की तरफ चल सकता है। अगर इसके ऊपर सस्टेन होता है तो आपका नेक्स्ट टारगेट का लेवल इसमें बनेगा ये लेवल 19,568। बट इसके बाद दोस्तों ये लेवल हम जो निकालेंगे कॉल साइड का वो कैसे निकलेगा, तो यहाँ से हम मार्क करेंगे एक ट्रेंड लाइन, ओके, ये ट्रेंड लाइन हो गई दोस्तों। देखिए इस ट्रेंड लाइन के तक, इस ट्रेंड लाइन तक अगर मार्केट आ जाता है मतलब 19,568 तक, तो दोस्तों इसके ऊपर जाने के लिए ध्यान रखें, इसके ऊपर अगर रीटेस्ट होकर सस्टेन हो तो हम फर्दर कॉल साइड जाएंगे, टारगेट का लेवल बनेगा 19,720 के अराउंड। तो ये हमारे कॉल साइड की बात हो गई। पुट साइड का दोस्तों यहाँ पर हमने ट्रेड डिस्कस कर ही लिया है। इसके अलावा अगर हम पुट साइड की बात करें तो बेसिकली यस, अगर हम पुट साइड की बात करें दोस्तों मार्केट सीधा अगर गैप डाउन ओपन होता है उस कंडीशन में भी दोस्तों आपको ध्यान रखना है, मार्केट गैप डाउन ओपन होने के बाद भी, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक पूरा नीचे आ जाएगा, उसके बाद भी मार्केट कॉन्टिन्यूसली ऊपर की तरफ रिवर्स हो सकता है। तो बहुत ज़्यादा एग्रेसिवली पुट साइड नहीं जाना है। कब तक नहीं जाना है, देखिए यहाँ पे मार्क कर लीजिए ये लो जो आज का हमारा लो है 19,330।
मार्केट फ्लैट ओपन हो या फिर गैप डाउन ओपन हो के नीचे, इसके नीचे कोई कैंडल सस्टेन हो जाती है अगर स्ट्रॉन्ग बियरिश की कैंडल, तो दोस्तों आप पुट साइड जा सकते हैं। एंड टारगेट के लेवल की अगर हम बात करें तो अप टू दोस्तों यहाँ पे 19,279 आपका पहला टारगेट का लेवल रहेगा, उसके बाद नेक्स्ट टारगेट का लेवल 19,225। तो ये दो आपके पुट साइड के टारगेट के लेवल रहेंगे। तो इस तरीके से आप दोस्तों ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं निफ्टी के अंदर। आगे बढ़ने से पहले अगर हम देख लेंगे इसका ओ आई डेटा, कल इसकी एक्सपायरी भी है तो बहुत ही संभल के आपको ट्रेड करने की ज़रूरत है। अगर हम पी सी आर वैल्यू देखें 0.85 तो ये नेगेटिव मूव को सपोर्ट कर रहा है पी सी आर वैल्यू। अगर हम कॉल साइड का ओआई डेटा देखेंगे यहाँ पर तो 19,600 एंड पुट साइड देखेंगे तो 19,400 सबसे हाईएस्ट ओआई डेटा है। तो 200 पॉइंट की हमारे पास रेंज है। अगर 600 के लेवल की हम बात करें दोस्तों, और हमने जो अभी ट्रेंड लाइन मार्क करी थी, अगर वो लेवल हम देखें लगभग तो कहाँ तक निकल कर आ रहा है, दोबारा से मार्क करके देख लेते हैं। यस, ये लेवल तो ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे गाइस ये लेवल निकल के आ रहा है, यस यहाँ पे तो अगर आप देखेंगे तो 571 के अराउंड का ये लेवल है गाइस, तो नियर अबाउट 600 के आसपास ही है। तो ध्यान रखिए मार्केट में रीटेस्ट हमने क्यों बताया, क्योंकि मार्केट ऊपर जाके एंड फिर यहाँ से रिवर्स हो सकता है एंड यहाँ पे ट्रैपिंग हो सकती है अगर ओआई डेटा बना रहा तो काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। रीटेस्ट होने के बाद ही कॉल साइड की तरफ का ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिएगा, ठीक है। और पुट साइड की तरफ हमने लेवल देखा फोर तो फोर का कौन सा लेवल है हम आपसे डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों कॉन्टीन्यूसली कि यहाँ पे फीबोनाची रिट्रेसमेंट मार्क कर लें। इसके अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे हमने फिफ्टी परसेंट का जो लेवल मार्क किया है ये है अपना 413, तो ये भी हमारा एज अ सपोर्ट वर्क कर सकता है। तो ये ओवरऑल दोस्तों निफ्टी का एनालिसिस है। एंड आप वीडियो को लाइक नहीं करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, जिससे वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे Banknifty की। यस एवरीवन, तो Banknifty का चार्ट पैटर्न है। अगर आप यहाँ पर देखिए आज की कैंडल, तो देखिए यहाँ पे काइंड ऑफ एक इंडिसाइसिव कैंडल ही है Banknifty के अंदर। ओके, यहाँ पे कोई इतना खास ऐसा सपोर्ट तो मिला है देखिए, लेकिन ऊपर से रिजेक्शन भी है इसमें। ओके, तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम आ जाएंगे एंड देखते हैं हम कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं कल के दिन के लिए। तो यस, तो ये 15 मिनट के टाइम फ्रेम में चार्ट पैटर्न है। सबसे पहले दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पे मार्केट कॉन्टिन्यूसली सपोर्ट ले रहा था, तो ये हमारा अभी एज अ रिजेक्शन का एरिया बनेगा। ओके, और यहाँ पे हमें कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, देखिए कल अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है या फिर फ्लैट ओपन होकर नीचे की तरफ आता है। सबसे पहले अगर आप ये जोन देखेंगे यहाँ पे तो मार्केट काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे साइडवेज रहा आज, और यही एरिया है दोस्तों काफ़ी यहाँ पे लॉसेस हुए होंगे अगर आप यहाँ पे ट्रैप हुए हैं। तो यहाँ पे बेसिकली गाइस देखिए मार्केट अगर नीचे आता है फ्लैट ओपन होकर या फिर इसके नीचे निकलता है, देखिए आपको इसके नीचे भी रीटेस्ट लगेगा, रीटेस्ट होकर अगर सस्टेन हो तो आप इसमें पुट साइड जा सकते हैं। देखिए टारगेट का एक पहला लेवल आपका छोटा सा रहेगा जो कि 43,860 तक का रहेगा, एंड अगर इसके नीचे मार्केट सस्टेन हो गया दोस्तों तो आपको जो नेक्स्ट टारगेट का लेवल मिलेगा आपको वो मिलेगा लगभग यहाँ पर 43,828। तो ये दो आपके पुट साइड के लेवल रहेंगे इसमें टारगेट के। ओके, और गाइस यहाँ पे इसके बाद अगर हम देखें थोड़ा हायर टाइम फ्रेम में आ जाएंगे।
यस, अगर आप इस लेवल के बाद देखेंगे तो मेन जो टारगेट का लेवल निकल कर आएगा वो आएगा यहाँ पर 43,760। तो ये आपके तीन पुट साइड के टारगेट के लेवल रहेंगे दोस्तों। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर कॉल साइड के ट्रेड की, तो देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है। देखिए चैनल तो ऐसे ही रखेंगे, बट हम क्या कर सकते हैं, ये जो हमारा पहला टारगेट का लेवल था इसे हम मार्क करेंगे यहाँ पे, ठीक है। एंड दोस्तों अगर मार्केट कल गैप डाउन ओपन हुआ या फिर फ्लैट ओपन होकर नीचे आता है, ठीक है, इस टोटल मूव का एक आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट मार्क कर लीजिए। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके नीचे आता है या फिर गैप डाउन ओपन होके नीचे आता है, और हम मार्क कर सकते हैं ये लेवल अप टू अगर दिस लेवल तक भी आ जाता है 43,893 दोस्तों, तो मार्केट यहाँ नीचे आके, ओके, यहाँ नीचे आके एंड अगर इसके बाद रिवर्स होता है और अगर ब्रेक करता है ये लेवल जो कि आपका 44,029 है, तो दोस्तों यहाँ पर कॉल साइड का ट्रेड देखिए यहाँ से भी बन सकता है, बट क्वांटिटी कम ही रखेंगे। मेन आपका जो ट्रेड बनेगा वो बनेगा 44,029 के ऊपर। अगर मार्केट निकलता है तो आपका कॉल साइड का पहला टारगेट का लेवल रहेगा 44,160 एंड इसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट का लेवल है दोस्तों, अगर हम यहाँ पर देखें तो पूरा स्पेस खाली पड़ा है, मतलब ओवरऑल ये जो हमारा ट्रेंड लाइन है या जोन है दोस्तों 44,355, मतलब यहाँ तक का हमारा इसमें कॉल साइड का टारगेट का लेवल हो जाएगा। ओके, इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, इसके अलावा मार्क कर सकते हैं एक ट्रेंड लाइन, जैसे कि अभी हमने निफ्टी में भी मार्क की है, देखिए ये ट्रेंड लाइन। ओके, अगर आप देखेंगे यहाँ पे इसका जो लेवल है, ये लेवल ये जो निकल के आया है हमारा लगभग दोस्तों यहाँ पर 43,300, ये लेवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ तक मार्केट पहुँचने के बाद दोस्तों इसके ऊपर अगर रीटेस्ट होकर सस्टेन हो तो हम फर्दर कॉल साइड की तरफ मूव कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम Banknifty का ओआई डेटा देख लेंगे, ओके एवरीवन, तो आज इसकी एक्सपायरी थी, तो नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में अगर हम देखेंगे यहाँ पे तो पीसीआर वैल्यू 0.79, ये भी नेगेटिव मूव को ही सपोर्ट कर रही है। और अगर हम कॉल साइड का ओआई डेटा देखें 44,000 एंड अगर हम अभी पुट साइड का ओआई डेटा देखेंगे तो 42,000। देखिए अभी ये डेटा इस पर हम बिलीव नहीं कर सकते, इसके अकॉर्डिंग एनालिसिस नहीं कर सकते क्योंकि, क्योंकि अभी दोस्तों ये नया कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। तो दोस्तों इस कॉन्ट्रैक्ट को हम देखेंगे कल, फिलहाल ओआई डेटा भी छोड़ देते हैं Banknifty का। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं finnifty की। तो ये finnifty का चार्ट पैटर्न है। अगर आप इसमें देखेंगे आज की कैंडल, तो देखिए आज की कैंडल इसमें भी इंडिसाइसिव कैंडल ही है, बहुत खास कैंडल है नहीं, जैसे कि हमने अभी Banknifty में देखी। 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आ जाएंगे एंड देखेंगे इसमें हम कल के दिन के लिए कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये भी एक इंक्लाइन चैनल के अंदर ही सपोर्ट ले रहा था, जिसका गैप डाउन हुआ आज। तो ट्रेड के लिए दोस्तों हमें यहाँ पर क्या करना है, देखिए ट्रेड के लिए सबसे पहले तो हम मार्क कर सकते हैं गाइस, इसमें एक ये जोन आप देखेंगे काफ़ी सपोर्ट लिया मार्केट ने, लेकिन नीचे सस्टेन नहीं हो पाया, कॉन्टिन्यूसली ऊपर की तरफ चलता रहा। तो बेसिकली गाइस यहाँ पर अगर मार्केट ये लो तोड़ता है 19,530 ठीक है, गैप डाउन ओपन हो या फिर फ्लैट ओपन हो के नीचे की तरफ आए, जब तक ये लो नहीं टूटे तब तक पुट साइड नहीं जाना है। एंड अगर ये लो टूट जाता है दोस्तों यहाँ पर, तो आपका इसमें जो नेक्स्ट टारगेट का लेवल रहेगा Finnifty के अंदर वो निकल कर आएगा गाइज। यहाँ पे थोड़ा हायर टाइम फ्रेम में आ जाएंगे। यस, तो इसमें जो नेक्स्ट टारगेट का लेवल निकल कर आएगा वो आएगा आपका गाइज यहाँ पर 19,511। एंड अगर इसके नीचे भी मार्केट सस्टेन हो जाता है तो लगभग 19,472। ओके, अगर हम ओवरऑल एक बड़ा टारगेट देख लें तो 19,438। तो ये दो पुट साइड के टारगेट के लेवल रहेंगे। लेकिन ध्यान रखें दोस्तों, एक तो अगर आप देखेंगे आवरली टाइम फ्रेम में तो हमारी कैंडल कुछ खास नहीं बनी हुई है जो बुलिश हो रही है। ओके, लेकिन फिर भी हमें यहाँ पर इस लो का जो सपोर्ट है हमारा 19,535 के अराउंड, इसका रिस्पेक्ट करना है दोस्तों। जब तक ये टूटेगा नहीं तब तक पुट साइड एग्रेसिवली नहीं जाना है, ठीक है। अगर हम बात करें कॉल साइड के ट्रेड की, तो देखिए एवरीवन, अगर हम कॉल साइड की ट्रेड की बात करें तो यहाँ पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर नीचे की तरफ आ जाता है, गैप डाउन ओपन हो या फिर फ्लैट ओपन होकर नीचे की तरफ आए दोस्तों, और ये लो नहीं तोड़ता है या फिर इस लो तक आके मार्केट अगर रिवर्स होता है यहाँ से, तो हमें कॉल साइड का ट्रेड मिल सकता है। एक तो यहाँ से हमारा कॉल साइड का ट्रेड बन सकता है। ओके, एंड अगर मार्केट इसके ऊपर निकल जाता है, यहाँ से सस्टेन हो जाता है, तो पहला टारगेट का लेवल अपना रहेगा यहाँ तक का, जो कि अपना है 19,600। एंड इसके बाद नेक्स्ट टारगेट का लेवल अपना रहेगा यहाँ पे 19,654, और उसके बाद नेक्स्ट टारगेट का लेवल दोस्तों ये जो हमारी ट्रेंड लाइन है यहाँ तक रहेगा। और ओवरऑल जैसे कि अभी हमने ट्रेंड लाइन मार्क की थी निफ्टी में, Banknifty में, सेम ट्रेंड लाइन दोस्तों हम इसमें भी मार्क करेंगे। ओके, ये हमारे काफ़ी काम आने वाली है दोस्तों। अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन तक पहुंच जाता है, ध्यान रखिए इसके ऊपर अगर रीटेस्ट होकर सस्टेन होगा तभी हम फर्दर कॉल साइड जा पाएंगे, ठीक है। अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा आरएसआई की तरफ भी निगाह मार लें तो आरएसआई देखिए यहाँ पर ऊपर उठता हुआ तो है। ओके, तो ध्यान रखेंगे अगर आप ये जोन देख लेते दोस्तों आज, ये देखिए मार्केट यहाँ पे लोअर लो बना रहा था, और अगर आप ये देखेंगे यहाँ पे तो क्या है, बुलिश डाइवर्जेंस दोस्तों। ओके, तो मार्केट अगर इसको रिस्पेक्ट करता है, मार्केट ऐसे ही रहता है आरएसआई में, तो डेफिनेटली थोड़ा बहुत नीचे आके मार्केट अच्छा खासा रिवर्स हो सकता है। ओके, क्योंकि मार्केट भी आरएसआई के अकॉर्डिंग बुलिश डाइवर्जेंस में है फिलहाल अभी के लिए। ओके, तो let's see guys क्या होता है मार्केट के अंदर, बट आपको ध्यान रखना है लेवल सपोर्ट लेवल 19,535 इंपॉर्टेंट है। अगर मार्केट इसको टच करके भी रिवर्स हुआ दोस्तों तो काफ़ी अच्छा मार्केट रिवर्स हो सकता है ऊपर की तरफ। अगर हम इसका ओआई डेटा देख लेंगे, यस, तो अगर आप पीसीआर वैल्यू देखेंगे इसकी 0.65, देखिए ये भी नेगेटिव मूव को ही सपोर्ट कर रहा है फिलहाल अभी। अगर कॉल साइड का ओआई डेटा देखेंगे 20,000 एंड पुट साइड अगर हम देखें तो 19,000, मतलब 1,000 पॉइंट की रेंज है। अगर हम 20,000 का लेवल देखेंगे, देखिए काफ़ी अप साइड में है 20,000 का लेवल, मतलब यहाँ पर है। ओके, तो काफ़ी स्पेस है हमारे पास कॉल साइड की तरफ। एंड अगर हम पुट साइड देखें 19,000 का लेवल, तो देखिए ये भी 19,500 है और काफ़ी ज़्यादा नीचे भी गैप है हमारे पास। तो मार्केट दोस्तों अगर टूटता है तो दोनों ही तरफ अच्छा गैप है, इसका मतलब कल इसका ओआई डेटा हमें थोड़ा अपडेट होता, होता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये ओवरऑल एनालिसिस था अपने मार्केट का। We hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Jai Hind, Vande Mataram. Thank you for watching.